अब अगर हम बात करें प्रोजेक्शन फ्रॉम हाइट की, इसका मतलब क्या है कि हम किसी भी पार्टिकल को जो है वो प्रोजेक्ट करेंगे किसी हाइट से। हमारे पास इनिशियली कोई हाइट एच जो है वो गिवन होगी। इसमें हमारा पहला केस होता है कि the body is dropped from H, कि बॉडी को जो है वो ड्रॉप कर रहे हैं एच हाइट से। तो इसमें क्या होता है कि जब हम किसी बॉडी को एच हाइट से ड्रॉप करते हैं तो उसकी जो इनिशियल वेलोसिटी होती है वो होती है ज़ीरो। हमने मान लिया कि इनिशियल वेलोसिटी उसकी ज़ीरो है, time t is equal to zero second पे। एक्सीलरेशन जी जो है उससे नीचे की तरफ लगेगा, ठीक है, वो तो एक कांस्टेंट वैल्यू है। तो अब कह रहा है कि find the time to flight of flight and velocity of strike. तो इसमें हम क्या करेंगे कि अपनी जो इनिशियल वेलोसिटी you है वो ज़ीरो दे रखी है, ठीक है। तो अब हम इक्वेशन ऑफ मोशन का जो थर्ड इक्वेशन था उसे यूज़ करेंगे, तो हम उससे जो है निकालेंगे कि v square is equal to two G H. यहाँ पे ए की जगह हमने जी पुट किया, एस की जगह जो है वो हमने एच पुट किया, निगेटिव निगेटिव, तो निगेटिव इंटू निगेटिव ये हो जाता है अपना पॉजिटिव। तो यहाँ से v जो है वो निकल के आता है under root two G H. ये होती है वेलोसिटी ऑफ स्ट्राइक। अगर हम किसी पार्टिकल को एच हाइट से जो है वो ड्रॉप करते हैं तो जब वो यहाँ पे पहुंचेगा इस समय इसकी जो वेलोसिटी होगी वो जाएगी under root two G H, ठीक है। इसका मैग्नीट्यूड की वेलोसिटी जो है वो इसकी होगी, डायरेक्शन जो है वो नीचे की साइड होगी। अब बात करें अगर टाइम ऑफ फ्लाइट की, तो हम देखते हैं कि s is equal to U T plus half A T square, ये फॉर्मूला लगाएंगे तो हमें निकल के आता है t is equal to under root two G H, ठीक है। तो अब आप जो है देख सकते हैं कि आपको जो है वो शॉर्टली फॉर्मूले जो है वो याद रखने हैं। इसके बाद कैलकुलेशन जो है वो आसानी से आपकी होती जाएगी। इसके बाद हमने केस टू बनाया। केस टू इसमें क्या है कि प्रोजेक्टेड अपवर्ड फ्रॉम हाइट, हम किसी पार्टिकल को प्रोजेक्ट कर रहे हैं किसी हाइट से ऊपर की तरफ। हमने अब तक क्या देखा, हमने ग्राउंड से प्रोजेक्ट किया। इसके बाद हमने पहला केस देखा कि हमने किसी हाइट से जो है वो ड्रॉप किया। अब हम देख रहे हैं कि किसी हाइट से उसे ऊपर की तरफ प्रोजेक्ट करें, ठीक है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं अपनी हाइट जो है वो एच गिवन है, यहाँ से हमने पार्टिकल जो ऊपर की तरफ प्रोजेक्ट किया तो वो कुछ ऐसा पाथ लेते हुए नीचे आएगा। अब इस केस में अपने पास हमें निकालना क्या है, टाइम ऑफ फ्लाइट, इसमें टाइम कितना लगा, हाइट कितना ट्रेवल किया। वैसे भी आप इसे कुछ इस तरह से निकाल सकते हो कि जब यहाँ से लेकर यहाँ तक आप इसे एक ग्राउंड ट्रीट कर लो, जब आप इसे यहाँ तक ग्राउंड ट्रीट करोगे तो ये अपना एक ग्राउंड प्रोजेक्शन हो जाएगा। इसमें वही फॉर्मूले लगेंगे, T is equal to two U by G, H is equal to U square upon two G, यही फॉर्मूले लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक आपकी हाइट ये आ जाएगी। इसके बाद टोटल हाइट अपनी क्या हो जाएगी, टोटल हाइट अपनी ये हो जाएगी। तो इसमें हमने ये एच तो हमें दिया हुआ, ए एच हम जो है यहाँ से निकाल लेंगे, तो टोटल हाइट अपनी एच प्लस एच आ जाएगी। टाइम ऑफ फ्लाइट क्या है कि यहाँ पे हमें वेलोसिटी दे रखी है, ठीक है। इसका जो टाइम जो है वो हम अगले केस में डिस्कस करेंगे।
यहाँ से यहाँ से तक कि इस मतलब ग्राउंड टू ग्राउंड में इसमें जो टाइम लगा है वो आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। और इसे जो है इक्वेशन ऑफ मोशन का जो सेकेंड इक्वेशन है उससे जो है आप टी निकाल सकते हैं। तो वही होता है कि अगर हम कैलकुलेशन करें टी की तो h is equal to U T minus half G T square. Sir यहाँ प्लस होता है, आप माइनस क्यों लगाए, क्योंकि हमने देखो यहाँ पे जी जो है वो पहले ही पुट कर दिया, नहीं तो हम ए लिखते थे। जब हम लिखेंगे ए तब हम लिखेंगे s is equal to U T plus half A T square, but हम जब यहाँ जी लिखेंगे तो माइनस का जी कर देंगे तो ये माइनस यहाँ बाहर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये बन जाएगा U T minus half G T square. ठीक है सर, इसके बाद हम अगर इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये टू का जो है एलसीएम लेकर के टू की मल्टीप्लाई इस साइड करेंगे तो ये हो जाएगा two h is equal to two U T minus G T square. तो T is equal to minus का two U plus minus under root two U square minus four, फिर इसके बाद इंटू हो जाएगा। क्यों सर यहाँ पे हमने क्या किया, हमने लगाया कि जो अपना श्रीधराचार्य फॉर्मूला होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, क्योंकि यहाँ पे अपनी जो है ये क्वाड्रेटिक बन गई टी में, टी का स्क्वायर है, ये टी है और ये जो है अपना एक कांस्टेंट वैल्यू है। तो हम यहाँ पे वही फॉर्मूला लगाएंगे कि x is equal to minus b plus minus under root b square minus four A C upon two A, वही फॉर्मूला लगेगा अपना सिंपल। तो जब हम ये फॉर्मूला लगा करके इसे जो है सॉल्व करते हैं तो फाइनली जो अपना रिजल्ट जो है वो आता है t is equal to U by G plus minus under root U square upon G square plus two h by G. ठीक है, तो ये जो है ये अपना होता है टोटल टाइम टू टेक जो होता है वो सरफेस से लेकर के अर्थ तक, अर्थ के सरफेस तक आने में कितना टाइम लगेगा। सर मतलब, मतलब ये कि जब हमने यहाँ से इसे फेंका तो ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसे आने में टोटल टाइम कितना लगा, मतलब टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट, कितनी देर तक जो अपनी पार्टिकल है वो एयर में रहा। ठीक है सर, हमें ये चीज़ समझ में आ गई। बट मैं ये कहूँगा कि ये जो है ये अपना एक मोस्ट इंपॉर्टेंट केस है, इसे जो है ये फॉर्मूला तो आप कम से कम याद ही रखो, ठीक, क्योंकि इस केस में टाइम निकालने में आप बहुत सारी इक्वेशंस बनाओगे, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशंस बनाओगे, वेलोसिटी की इक्वेशन बनाओगे, एक्सीलरेशन की इक्वेशन बनाओगे, इसके बाद उसे आप जो है टाइम के साथ इक्वेट करोगे, अलग-अलग उनकी वैल्यूज पुट करोगे, तो वहाँ पे आप जो है ना उलझ जाओगे। बट ये फॉर्मूला अगर आपको याद है कि t is equal to U by G plus minus under root U square upon G square plus two G H, आप देख सकते हैं किस तरह से आपस में एक तरह से रिलेटेड हैं। चलिए अब केस थ्री की बात कर लेते हैं। केस थ्री एक प्रोजेक्टाइल, अ, जो पार्टिकल है वो प्रोजेक्ट किया गया है डाउनवर्ड। हमने अब तक देखा ग्राउंड से हमने प्रोजेक्ट किया, हाइट से प्रोजेक्ट किया, अब हम क्या कर रहे हैं कि नीचे की तरफ कुछ वेलोसिटी देंगे, ठीक है, नीचे की तरफ। इस केस में अपना क्या होगा, अपना खाली ऊपर वाला हमने देखा ही, तो इसमें हम क्या करेंगे, अपने पास टी टू टाइम है, यहाँ टी थ्री है, इसे यहाँ से हमें टी थ्री फाइंड करना है। तो हम पहले क्या, हमने टी वन निकाल ही लिया है, टी वन हमने you by ji formula लगा के, two U by G formula लगा के निकाल लिया, और हमने ये टोटल टाइम, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक आने का जो फॉर्मूला है वो अपना ये हो जाएगा। अगर हम इसे माइनस कर दें किसमें से, अगर हमें टी थ्री निकालना है तो हम क्या लिख सकते हैं, T two minus T one. T two की वैल्यू अपनी ये है और जो टी वन है उसकी वैल्यू हमने क्या निकाला था, टू you by जी। इसे हम अगर माइनस करेंगे तो अपना क्या बचेगा, यहाँ you by जी है, यहाँ पे minus two U by G है, तो अपना क्या बचेगा, अपना एक माइनस you by जी बचेगा। तो यही माइनस you by जी यहाँ पे पुट कर दिया है। तो यहाँ पे जब हम पुट कर देंगे तो ये बन जाएगा T is equal to minus का U by G plus under root U square upon G square plus two G upon H, two H upon G. ठीक है, वही सेम चीज़ टी थ्री जो है अगर आपको निकालना है तो T two minus T one जो है वो करना पड़ेगा। तो अगर आप इसमें से मतलब इस चीज़ को इसमें से माइनस करो, ये तो अपना एज it is यहाँ आ जाएगा। ठीक है, इस चीज़ को अपने एज इट इज़ यहाँ पे लिख दिया। अब अगर you by जी को minus two U by G से घटाओगे तो एक माइनस का you by जी बचेगा जो कि हमने यहाँ पे रख दिया। ठीक है सर, ये भी चीज़ हमें समझ में आ गई। तो अपना ये जो फॉर्मूला है इसे आप याद रखिएगा कि ये जो है वो टाइम ऑफ फ्लाइट होता है जब किसी बॉल को एच हाइट से फेंका जाता है, मतलब इनिशियली वेलोसिटी दी जाती है डाउनवर्ड। ठीक है सर, चलिए तो यहाँ पे हमने जो है अपना जो मोशन इन वन डायमेंशन था उसके सारे फॉर्मूले जो है वो कवर कर लिए हैं। अब हम आते हैं मोशन इन टू डायमेंशन में। मोशन इन टू डायमेंशन में हम क्या करेंगे, सबसे पहले वेक्टर के बारे में बात करते हैं। वेक्टर क्या होते हैं, वो होते हैं those quantities which have magnitude as well as direction is called vector. जैसे सर ये हमने क्या किया कि एक अपना इनिशियल जो है फ्रेम मान लिया, यहाँ से हमने माना कि ये पी पॉइंट है, तो पी पॉइंट पे हमें इसका जो है वेक्टर लिखना है, मतलब हमें ओपी वेक्टर लिखना है। अगर हमें ओपी वेक्टर लिखना है तो हमें क्या चाहिए, हमें एक्स कोऑर्डिनेट चाहिए और हमें वाई कोऑर्डिनेट चाहिए। तो वाई कोऑर्डिनेट में वाई की वैल्यू कुछ होगी, एक्स कोऑर्डिनेट में एक्स की वैल्यू कुछ होगी, तो इसे हम लिखेंगे X I cap plus Y J cap. Sir ये एक्स जे क्या है, ये अपने एक यूनिट वेक्टर होते हैं। ठीक है, तो अगर ये फोर यूनिट जो है वो चला है वाई डायरेक् एक्स डायरेक्शन में और तीन यूनिट जो है वो चला है वाई डायरेक्शन में, तब हम जो अपना ये मान लेते हैं ए वेक्टर है, ओपी वेक्टर या क्यूपी वेक्टर जो था उसे हमने अपना एक ए वेक्टर मान लिया। तो हम ए वेक्टर क्या लिखेंगे, ये हो जाएगा four I cap plus three J cap. ठीक है, इसे कुछ इस तरह से हम डिनोट करेंगे। ठीक है, अब अगर हम बात करें यूनिट वेक्टर की, यूनिट वेक्टर क्या होता है, जो यूनिट वेक्टर होता है वो एक यूनिटी होती है, मतलब कोई भी वेक्टर जो है हम अगर किसी यूनिट वेक्टर को या किसी वेक्टर की यूनिट वेक्टर डिफाइंड कर दें तो वो जो दूसरा वेक्टर या जिस वेक्टर के रिस्पेक्ट में हमने उसे डिफाइन किया है वो उसी वेक्टर से मिल करके जो है वो बना होगा। अगर आपको वेक्टर में जो है वो आ, थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है तो मैंने वेक्टर के ऊपर जो है एक सेपरेट वीडियो जो है वो बना रखा है जिसमें हमने वेक्टर की कैलकुलेशंस जो हैं वो क्या-क्या हैं, बेसिक वेक्टर्स क्या हैं, उनके डेफिनेशंस, ठीक है, उनके एग्जाम्पल्स के थ्रू जो है उसे अच्छे से समझाया है। मैं कहूँगा कि आप जो है एक बार उसे जो है ज़रूर विजिट करें। ठीक है सर, अब यूनिट वेक्टर के जो नोटेशन होता है वो कुछ इस तरह होता है कि जो भी वेक्टर आप लिए हो उसके ऊपर अगर आप एक कैप लगा देते हो तो वो अपना कहलाता है यूनिट वेक्टर। और यूनिट वेक्टर की वैल्यू होती है vector A upon mod of way vector A, जो कि मॉड ए वेक्टर का मतलब क्या है, उसका मैग्नीट्यूड। और सर मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे, मैग्नीट्यूड अपना क्या हो जाता है, under root x square plus y square plus z, under root के अंदर अपना एक्स कोऑर्डिनेट का स्क्वायर प्लस वाई कोऑर्डिनेट का स्क्वायर प्लस जेड कोऑर्डिनेट का स्क्वायर। ठीक है सर, समझ में आ गया है। अब वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं सर, आइए समझते हैं। ये कह रहा है कि two mutual perpendicular distances are independent of each other. Motion in two dimension में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आप उसमें जितने भी आ, जितने भी जो है वो कैलकुलेशन करोगे डायरेक्शन को लेकर के, वो क्या होंगे, एक्स वाई जेड डायरेक्शन जो है वो फ्री होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे एक दूसरे। एक्स डायरेक्शन में जो मोशन हो रहा है उसे वाई से कोई मतलब नहीं, वाई में जो हो रहा है उसे एक्स और जेड से कोई मतलब नहीं, जेड डायरेक्शन में जो मोशन हो रहा है उसका एक्स और वाई दोनों से कोई मतलब नहीं है, वो आपस में इंडिपेंडेंट होते हैं। जैसे अगर मोशन हो रहा है एक्स में तो वो क्या करेगा, अगर एक्स डायरेक्शन में मोशन हो रहा है तो उसे गवर्न कौन कौन करेगा, वी एक्स करेगा, ए एक्स करेगा। और टाइम तो मान लीजिए एक्स के लिए भी सेम है, वाई के लिए भी सेम है, जेड के लिए भी सेम है बाय डिफॉल्ट। तो अगर मोशन इन वाई डायरेक्शन है तो वो गवर्न करेगा वी वाई ए वाई। अगर हम यहीं लिख दें मोशन ऑफ अगर जेड में हो रहा है या मोशन जेड में हो रहा है तो वो क्या हो जाएगा, वो जो है वो हो जाएगा govern by V Z and A Z. तो उसकी जेड डायरेक्शन में जो वेलोसिटी होगी या जेड डायरेक्शन में जो भी एक्सीलरेशन होगा वो उसमें जो है उसका कंट्रीब्यूशन होगा, ना कि एक्स और वाई में जो भी चीज़ें हैं। अब बात करते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन की। तो प्रोजेक्टाइल मोशन क्या है कि अगर किसी बॉल को हम प्रोजेक्ट करते हैं और वो जो प्रोजेक्शन है वो अंडर ग्रेविटी होता है किसी एंगल पे, तो उस समय वो जो मोशन करता है हॉरिजॉन्टल में या वर्टिकल में, जब हम उन दोनों का कंबाइन करते हैं, उन दोनों का सुपर पोजीशन लेते हैं, आप इस तरह से टेक्निकल टर्म्स को समझ सकते हो, जब उनका हम सुपर पोजीशन लेते हैं तब उस समय हमें जो पाथ मिलता है वो हमें मिलता है एक प्रोजेक्टाइल पाथ। जैसे सर, जैसे आप ये समझिएगा कि अपने पास ये ग्राउंड है, ये एक्स डायरेक्शन है, इसे हमने वाई मान लिया, ठीक है। तो अब क्या है कि किसी पार्टिकल को अगर हमने यहाँ से फेंका, इसकी डायरेक्शन है वाई में, ठीक है, और एक इसकी वेलोसिटी है जेड, सॉरी एक्स में, हमने पार्टिकल कुछ इस तरह से फेंका वी वेलोसिटी से, अब किसी एंगल थीटा पे फेंकेंगे, तो जब इसे हम थीटा पे फेंकेंगे तो ये क्या होगा कि इसका जो एंगल है, ये वाला चीज़, ये एक्स जो है वो क्या हो जाएगा, यू कॉस थीटा, वाई जो है ये अपना एक परपेंडिकुलर है, ये इसके इक्वल है, तो ये हो जाएगा you sine theta. अब ये दोनों जब गवर्न करेंगे तो ये कुछ इस तरह से जाएगा, वाई वाली वेलोसिटी के कारण ये कुछ ऊपर जाएगा और एक्स वाली वेलोसिटी के कारण ये कुछ इस तरह से आगे जाएगा एक्स डायरेक्शन में। तो इसे हम डिफाइन करेंगे एज अ रेंज, और ये जो है अपनी हो जाएगी मैक्सिमम हाइट। ठीक है, चलिए वही है कि ये you cos theta और दूसरा वाला जो है वो you sine theta, और ये जो पॉइंट है, आ, ये जो पॉइंट है ये अपना हो जाएगा एच मैक्सिमम का। अब अगर मोशन इन एक्स डायरेक्शन की बात करें तो जो you x हो जाएगा वो हो जाएगा you cos theta. तो इसी में हमारी जो जितनी भी इक्वेशंस हैं मोशन जो हमने वन डायमेंशन पे देख रख देखिए आप यहाँ पे सेम एज it जो है वो लग रही हैं। हमने देखा कि वहाँ पे you we था, यू था, ए थी, टी थी। अब क्या है, हमने कर दिया उसे V X is equal to U X plus A X into T, X is equal to या एस इज इक्वल टू, क्योंकि एक्स डायरेक्शन में जो है वो डिस्प्लेसमेंट होता है हम उसे एक्स से डिनोट करते हैं। आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से जो है वो आसानी से जो भी चीज़ें, जो भी वेरिएबल आपको अच्छा लगे वो आप ले सकते हो, बट फंडामेंटल चीज़ें जो है वो इक्वेशन ऑफ मोशन की ही लगेंगी। ठीक है, तो x is equal to U X into T plus half A X into T square. Third equation हमारा था कि U X square is equal to U X square plus two A X into S था, तो यहाँ पर हमारा एक्स हो जाएगा क्योंकि यही चीज़ जो है ये डिस्प्लेसमेंट है। सेम एज यहाँ पे आपको दे रखा है कि motion in Y direction, motion in Y direction में वही होता है कि वी वाई जो है वो आप यहाँ पे गवर्न होगा you sine theta से, बस वही हो जाए। तो U Y is equal to, V Y is equal to U Y plus A Y T, A Y अपना यहाँ पे माइनस जी है, इस केस में अपना जो है ए एक्स जो है वो क्या था, जीरो था बाय डिफॉल्ट, बट अगर आपको जो है एक्सीलरेशन दे देता है कि इसमें एक्सीलरेट हो रहा है तो आपको एक्स और वाई दोनों के एक्सीलरेशन जो है वो गिवन हो जाएंगे, तो उस समय आपको जो है इक्वेशन यही लगानी होगी, बट आपको वहाँ पे you x और ए एक्स की वैल्यू जो है, ए एक्स ए वाई की वैल्यू जो है वो पुट करनी पड़ेगी। ठीक है सर, समझ गए। अब अगर हम बात करें टाइम ऑफ फ्लाइट की किसी प्रोजेक्शन में जब प्रो-, प्रोजेक्टाइल मोशन जो है वो अपना होता है, तो इस केस में क्या होता है कि, अ, टाइम ऑफ फ्लाइट इसमें भी वही होता है कि उसे यहाँ से अगर आपने फेंका है तो ये ऊपर जाएगा, ऊपर जाने के बाद फिर वापस इनिशियल पॉइंट पे वापस आएगा, तो उसी में अपना होता है टाइम ऑफ फ्लाइट। तो इसमें क्या हुआ, इसने इस पाथ को जब फॉलो किया तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसे इस तरह से इसकी टाइम जो है वो बढ़ती जाएगी, बढ़ती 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 जब यहाँ पे पहुँचेगी, मतलब यहाँ से फेंका और यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जो टाइम लगा, मतलब कि वो जितने टाइम तक एयर में रहा वही हो जाएगा इसका टाइम ऑफ फ्लाइट। अब डिस्प्लेसमेंट जो है वो पार्टिकल का क्या हो जाता है, जीरो। कैसे सर, क्योंकि आपने यहाँ इसे फेंका और ये यहीं वापस आ गया, हमने वन डायमेंशन में देखा था, ठीक है, किसी टाइम ऑफ अ फ्लाइट के लिए।
वही हो जाएगा कि y is equal to आप वही इक्वेशन जो है वो लगाएँगे। फिर इसके बाद जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपको देखिए वही इक्वेशन मिल के आई कि t is equal to two u y upon g. अब हमने वहाँ पे क्या देखा, t is equal to two u by g. मैंने बोला था वहाँ पे you I you x ये सारी चीज़ें जो है वो आ जाएँगी। देख लीजिए आप यहाँ पे वो सारी चीज़ें जो आ गई। बस आपको यहाँ पे क्या करना है कि यू आई यू आई की जगह आपको लिखना है you sine theta, बस सेम चीज़, सेम इक्वेशन, सेम फॉर्मूले, वही कॉन्सेप्ट है, कुछ कॉन्सेप्ट नहीं बदला। तो ये अपना होता है total time of flight. Same इसमें भी है, time of flight is equal to time of descent, जो कि इक्वल हो जाता है किसके, यहाँ पे टू आएगा, two u sine theta by g. ये जब टोटल हो जाएँगे मतलब इनका जब प्लस होगा, ठीक है, अगर ये इक्वल ही हैं तो इतना ही इसे जाने में भी लगेगा, इतना इसे आने में लगेगा, दोनों को आप ऐड कर दोगे तो यहाँ पे टू लग जाएगा। ठीक है सर, समझ गए। अब बात करें मैक्सिमम हाइट जो है वो प्रोजेक्शन, प्रोजेक्टाइल मोशन में कितना कवर करेगा, तो इसे भी वही आप वहाँ पे देख सकते हो। आप जो है वीडियो को पीछे कीजिए, आप देखिए कि वन डायमेंशन में भी हमने यही इक्वेशन लगाई थी, यही रिजल्ट जो है हमें निकल के आया था two u, u square upon two g. Same equation जो है यहाँ पे भी निकल के आ रही, बस यू आई की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो उसकी वैल्यू हो जाएगी u square into sine square theta upon two g, ये हो जाएगा अपना मैक्सिमम हाइट। इसके बाद अपना एक नोट यहाँ पे भी है कि अगर थीटा जो है वो 90 डिग्री है then the ball at a maximum height, अगर एंगल आपका 90 डिग्री है तो वो मैक्सिमम हाइट पे जाएगी, उसके पास कोई एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी नहीं होगी, तो सारी की सारी वेलोसिटी जो है वो वाई डायरेक्शन में होगी, तो वो सबसे ऊपर जाएगा। ठीक है, अब वहीं हम बात करते हैं रेंज की। तो रेंज क्या है कि horizontal displacement covered by the body in a time of flight. Time of a flight जब वो अपना टोटल टाइम जो है वो कवर करता है ड्यूरिंग his motion, तो उस समय में उसने जितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया वही उसका रेंज कहा जाता है। जैसे कि अगर आपने इसे पार्टिकल को यहाँ से फेंका तो इसने ये जितना टाइम ऑफ फ्लाइट ले करके जितना उसका टाइम ऑफ फ्लाइट होगा उसने जितना ये एक्स डायरेक्शन में जितनी डिस्प्लेसमेंट कवर की वही रेंज कहलाती है। सेम सारी चीज़ें ए एक्स हमने जीरो माना था तो ये जीरो हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू रेंज की वैल्यू आ जाती है u x into t. T की वैल्यू हम पहले से निकाल चुके हैं कि ये होता है two u y upon g, या फिर आप कह सकते हो two u sine theta by g, same सारी चीज़ें। ठीक है, जब u यहाँ पे भी है, u यहाँ पे भी हमने you x की वैल्यू जो है कॉस थीटा यहाँ पे पुट कर दी, तो टू साइन थीटा, ये टू, ये कॉस थीटा, ये साइन थीटा मिलकर के बन जाएँगे साइन टू थीटा। तो r is equal to u square two sine theta into cos theta upon g is equal to u square sine two theta by g, अपना होता है रेंज किसी भी पार्टिकल का। और रेंज कब मैक्सिमम होगा सर? रेंज मैक्सिमम होता है अपना पाई बाई फोर, मतलब फोर्टी फाइव डिग्री पे, क्योंकि आर मैक्सिमम या जो रेंज होता है वो किसके इक्वल, हमने ये, अ, जो है कांस्टेंट कर दिया, जी कांस्टेंट कर दिया, थीटा ही अपना वेरिएबल होता है, थीटा में पता करना है तो थीटा के जो है वो रिस्पेक्ट में हो जाएगा। तो अब रेंज मैक्सिमम क्या हो सकता है, वन, साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम क्या हो सकती है, वन हो सकती है, sine two theta is equal to one, तो sine pi by two is equal to two theta, ठीक है, तो theta is equal to pi by four. तो if anything is a projected with the angle and pi by four या फिर 45 डिग्री आप जिसे कहते हो, डिग्री में रेडियन में पाई बाई फोर होता है, तब वो मैक्सिमम रेंज जो है वो कवर करेगा। अब यहाँ पे क्या होता है गुप्त ज्ञान, ये क्या है सर, ये मतलब कि आप कह सकते हो कि एकदम मोशन इन टू डायमेंशन का मेन पॉइंट है, मेन पॉइंट, ठीक है। तो ये कह रहा है कि time of a flight and H max, time of flight and H max जो है वो क्या होते हैं कि ये प्रपोर्शनल होते हैं आपस में। मतलब कि अगर टाइम ऑफ फ्लाइट ज़्यादा है तो रेंज ज़्यादा हो सकती है, मैक्सिमम जो उसका हाइट है, ठीक है। टाइम ऑफ फ्लाइट मतलब कितने देरी तक वो ऊपर रहा, टाइम ऑफ फ्लाइट अगर ज़्यादा है तो हाइट जो है वो ज़्यादा होगी। जैसे यहाँ पे आप एग्जांपल में देख सकते हो कि यहाँ पे रेंज जो है इनकी इक्वल हो गई, but H time of flight और ये जो अपना एच है ये प्रपोर्शनल है, तो टाइम ऑफ फ्लाइट जिसका ज़्यादा होगा उसका जो एच मैक्सिमम होगा वो भी ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल से आप जो है समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पे इसने पूछा है कि bomb can be fired at speed U from तोप। ये तोप मतलब आप समझ सकते हो जो पुराने में जो कैटापुल्ट होते थे, ठीक है, एशियन टाइम में, उस समय की बात हो रही है, रिलेट कर लीजिएगा। At any angle calculate the maximum area which we can kill the enemy's top. Enemies को जो तोप हैं, क्योंकि आप देखते होंगे कि जैसे मूवीज़ में देखते हैं कि बाहर जो है वो पहाड़ी के ऊपर तोपें लगा दी जाती हैं, तो जब एनिमीज़ जो है, जो शत्रु जो है वो उनके जब आते हैं फोर्ट के अंदर, तो वो ऊपर से ही जो है गोला बारूद जो है वो सारे फेंकने, अटैक करने चालू कर देते हैं। तो अब ये बोल रहा है कि अगर तोप का जो एंगल है वो 45 डिग्री है तो मैक्सिमम रेंज उसका कितना होगा, वो कितने एरिया के अंदर, मतलब इसका ये जो एरिया है वो कितना है, ठीक है। अगर ये 360 डिग्री से रोटेट की जाए तो कितना एरिया जो है वो कवर करेगा अपने एनिमीज को जो है वो मारने के लिए। वही आर मैक्स हमें करना पड़ेगा, तो आर मैक्स क्या होगा, इसके रेडियस के ही बराबर होगा, तो ये हो जाएगा अपना U square sine two theta by G. तो यहाँ पे टू थीटा मतलब क्या हो जाएगा, two into pi by four, जो कि हो जाएगा पाई बाई टू, और साइन पाई बाई टू कितना हो जाता है वन। तो आर मैक्सिमम हो जाएगा यू स्क्वायर अपॉन जी। तो अब एरिया अपना क्या दे रखता है, यहाँ पे एरिया अपना होता है पाई आर स्क्वायर, तो एरिया इज इक्वल टू हो जाएगा पाई यू स्क्वायर अपॉन में जी। ठीक है सर, समझ में आ गया। अब जैसे कि आप एग्जांपल में देख सकते हो कि जेईई मेंस 2016 में ये क्वेश्चन पूछा कि अगर आपकी रेंज जो है वो इक्वल है, ठीक है, और आपने उसे एंगल, किसी पार्टिकल को एंगल थीटा पे जो है वो फेंका है, तो आप जो है रिलेशन बताओ एच वन और एच टू में और रेंज के साथ, मतलब रेंज और उनके हाइट में क्या रिलेशन है वो जो है आप बताओ। आप देख सकते हैं कि किस तरह से इन्हीं फॉर्मूलेज के जरिए जो है, इन्हीं फॉर्मूलेज के थ्रू जो है हम उसे आसानी से कैल-, कैलकुलेट कर लेते हैं।
जैसे R is equal to U square sine two theta by G, ये तो हम जानते हैं सर। एच वन की वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे सर। एच एच की भी फॉर्मूला हमने जो है वो पढ़ रखा है कि एच जो मैक्सिमम होता है वो होता है U Y square upon two G. वही चीज़ इसके बाद सर हमने यू वाई की वैल्यू पुट की तो हमारे पास एच वन की एक इक्वेशन बन के आ जाती है कि H one is equal to U one square sine square theta one upon two G. Sir H two में भी रिलेशन पूछा है तो हम एच टू की भी वैल्यू निकालेंगे, तो एच टू की वैल्यू सेम एज आ जाएगी U two square U two square sine square theta two upon two G. अब इसके बाद सर हमें वो आर जी और सॉरी आर और एच में रिलेशन पूछ रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम sir H one H two को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो उसके बाद अपना जो इक्वेशन जो है वो बन के आएगा वो हो जाता है कि एच वन एच टू जो है वो हो जाते हैं U square sine square two theta upon sixteen G square. Sir इसमें से हम क्या करेंगे कि ये जो सिक्सटीन है इसे इस साइड मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा sixteen H one into H two is equal to ये अपना you square, ये इन चीज़ को अलग कर लेंगे। अब हमने देखा था कि जो अपना यहाँ पे रेंज होता है वो क्या होता है, वो होता है U square sine two theta by G. तो इसका अगर स्क्वायर करोगे तो ये चीज़ जो है वो यहाँ पे बन के आ जाएगी। यहाँ पे ना ये आ, फोर है, ये यहाँ पे यू की पावर फोर होगी, यहाँ पे फोर दे रखा है, ठीक है सर, आ गया सर समझ में। तो अब R square is equal to कितना हो जाएगा, दोनों तरफ हमने स्क्वायर कर दिया, ये स्क्वायर है तो इसकी वैल्यू हमने आर जो है वो पहले ही डिफाइन कर दी। कहाँ सर, ये देखो R is equal to U square sine two theta upon G, हाँ सर समझ गए। तो इसकी वैल्यू पूरी आर हो गई, तो आर जब हमने इसमें पुट किया तो ये हो जाएगा R square is equal to sixteen H one into H two, तो R is equal to four under root H one H two. ये एक इंपॉर्टेंट फार्मूला है, ये जो है कई बार एग्जाम में जो है वो आ जाता है। इसका भी एक कोर पॉइंट है, वो क्या है कि resultant of vector of a two component of vector is a close to bigger vector and जो एंगल होगा उसका छोटा होगा। सब बात नहीं समझे, अगर आपके पास ये दो वेक्टर जैसे वेक्टर ए है और वेक्टर बी है, ये वेक्टर ए है ये वेक्टर बी, अब बोला जाए अगर इसका एंगल जो है वो थीटा है और इसका एंगल जो है वो थीटा टू है, एंगल जितना कम होगा ये वाला वेक्टर उतना ही बड़ा होगा क्योंकि ये इसके नज़दीक है। सर समझे नहीं, आओ ऐसे समझते हैं। आपने क्या किया कि एक वेक्टर बना दिया, ठीक है, इसकी मैग्नीट्यूड अगर पाँच है, इसकी मैग्नीट्यूड तीन है, इसकी मैग्नीट्यूड चार है, ठीक है। अब क्या होगा कि इसका मैग्नीट्यूड जितना ज़्यादा बड़ा होगा, या ये जो वेक्टर है जैसे हम जानते हैं अगर ये छः हो जाए ये तीन हो जाए तो इसका जो मैग्नीट्यूड है वो इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा बड़ी वाली वैल्यू के वल में के पास में, ठीक है, बड़ी वाली वैल्यू के पास, ये सिक्स था, ये थ्री था, ये वन था, ठीक है। तो ये वाली चीज़ जो है बड़े वाले के पास में आ गई, मतलब इसका जो थीटा है वो छोटा हो जाएगा। वही चीज़ यहाँ पे दे रखा है कि जो अपना ए साइन थीटा है वो छोटा होगा बी साइन थीटा वन से, क्योंकि ये वाला कंपोनेंट बड़ा होगा इस वाले कंपोनेंट की तुलना में, कंपेयर में, क्योंकि ये वाला कंपोनेंट इस वाले वेक्टर के नज़दीक है, ये वाला जो है वो दूर है। तो रिजल्टेंट वेक्टर जो है बड़े वाले वेक्टर के पास ही, बड़े वेक्टर के कंपोनेंट के पास ही होता है। अब अगर हम बात करें इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री की, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री क्या है कि जो पार्टिकल को जब हम प्रोजेक्ट करते हैं तो वो जिस ट्रेजेक्ट्री को जो है वो आ, फॉलो करता है वो अपना क्या हो जाता है, वो अपना हो जाता है प्रोजेक्टाइल मोशन। अब हम उसकी एक इक्वेशन लिखेंगे कि किस तरह से किसी भी प्रोजेक्टाइल मोशन में उसकी जो ट्रेजेक्ट्री हम कैसे जो है वो पता करते हैं तो वो किस ट्रेजेक्ट्री पे जाएगी। ये जो है बेस होता है अपने मिसाइल्स के ऊपर, ठीक है। मिसाइल के अंदर जो प्रोग्रामिंग की जाती है उनके अंदर ये सारी चीज़ें जो फीट होती हैं कि कितनी दूरी पे आप हो, किस किस रेंज पे आप फायर कर सकते हो, ये सारी चीज़ें जो हैं वहाँ पे देखी जाए। तो आप देख सकते हैं कि इनका जो आ, आप कह सकते हो यूज़ है रियल लाइफ में जो यूज़ है वो बहुत ज़्यादा है। अब बात करते हैं जनरल इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री की। फिर सेम वही है, अपना you x की वैल्यू जो है हम यहाँ पे पुट करेंगे, यू वाई की वैल्यू हम जानते हैं A Y is equal to minus g हो तो होगा, ए एक्स, ए एक्स में कोई भी जो है वो आ, एक्सटर्नल एक्सीलरेशन जो है वो नहीं है। फिर इसके बाद हम एक्स लिखते हैं, x is equal to U X into T plus half A X into T square, तो यहाँ पे ए एक्स इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो x is equal to U X into two, तो you x की वैल्यू जो है हम यहाँ पे पुट कर देंगे, टी को एज इट इज़ रहने देंगे, तो टी हमारी निकल के यहाँ पे आ जाती कितनी, x upon u cos theta, ठीक है। अब ये अपना इक्वेशन वन हो गया। अब अगर हम यहीं y की बात करें तो सेम एज y की वैल्यू अगर हम यहाँ पे पुट करें तो हमें एक y में जो है वो एक इस तरह से इक्वेशंस मिलेंगे। यहाँ पे हमने जो टी स्क्वायर लिखा था उसकी वैल्यू जो हमने इक्वेशन वन से इसमें पुट कर दी है। तो जब आप इन सारी चीज़ों को पुट करोगे इसके बाद जो आपका फाइनली फॉर्मूला बन के आता है वो आता है कि y is equal to tan theta x minus g x square upon two u square cos square theta. इसमें से अगर हम tan theta x को कॉमन ले लेते हैं तो ये फॉर्मूला बन जाता है tan theta x minus one, tan theta x common ले लेंगे तो ये बन जाएगा one minus x upon r. R यहाँ पे क्या होता है, रेंज हो जाता है, ठीक है। ये दोनों इंपॉर्ट फॉर्मूले जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अब अगर हम बात करें प्रोजेक्टन, प्रोजेक्शन फ्रॉम हाइट, अगर हम किसी हाइट से चीज़ों को जो है वो प्रोजेक्ट करते हैं तब क्या होता है। इसमें केस हमने पहला बनाया है कि horizontal projection. Sir horizontal projection क्या है, नोट पहले पढ़ लेते हैं। नोट कह रहा है कि time of a flight does not depend upon the velocity of horizontal component. जो टाइम ऑफ फ्लाइट होता है वो अपनी ये जो वेलोसिटी होती है इसके ऊपर जो है डिपेंड नहीं करता, ये वाई के ऊपर डिपेंड करता है कि वाई में इसकी अगर वेलोसिटी ज़्यादा होगी, ठीक है, जैसे अगर ये ज़ीरो है तो कुछ ये वाला पाथ फॉलो करेगा, अगर इसके पास कुछ वेलोसिटी है तो ये जो है कुछ ऐसा पाथ फॉलो करेगा। क्यों सर? क्योंकि इसके पास इनिशियली कुछ वाई डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी तो ये वाला कंपोनेंट जो है वो नीचे आएगा। अब इस समय में खाली एक्स में ही वेलोसिटी, तो ये धीरे धीरे जो बढ़ रहा है, अगर इनिशियली इसके पास कुछ ज़्यादा ही वेलोसिटी होगी तो ये इस वाले पाथ को ना फॉलो करके इस वाले पाथ को फॉलो करके इसका जो टाइम ऑफ फ्लाइट है वो कम हो जाएगा, वो जल्दी जो है वो ग्राउंड पे आ जाएगा। सेम वही चीज़ है, आप देख सकते हो कि इसका भी जो फॉर्मूला आता है, हमने देखा था कि जो अपना मोशन वन डायमेंशन में फॉर्मूला आया था T is equal to under root two H by G, same formula यहाँ पे भी आया है। ठीक है, अब रेंज की बात करें, रेंज में हमने क्या देखा, रेंज का फॉर्मूला हमने देखा U X into T, U X इसका चेंज नहीं होगा क्योंकि इसके पास कोई एक्सटर्नल एक्सीलरेशन नहीं है। बस इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, टाइम ऑफ फ्लाइट जो है वो इसमें हम ऐड कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, या टाइम ऑफ फ्लाइट की वैल्यू जो है हम इसमें पुट कर देंगे। तो अब इसमें क्या हो जाएगी, ये you x, ये अपना you x हो गया और इंटू you x की वैल्यू कितनी दे रखी है, यू, तो you x की वैल्यू you और टी की वैल्यू हम इसमें पुट कर देंगे, तो under root two H upon G. अब इसी तरह से अगर हम बात करें वेलोसिटी ऑफ एनी पॉइंट, वही चीज़ है, U X I cap minus G T J cap, same as it is जैसे हमने मोशन इन वन डायमेंशन में पढ़ा था। अब अगर हम बात करें पोजीशन एट टाइम टी, किसी टाइम टी पे उसका पोजीशन कितना होगा, तो वही है, एक्स में अपना एक्सीलरेशन है नहीं तो एक्स की वैल्यू खाली you x into T से ही आएगी, क्योंकि यहाँ पे जो अपना plus half A X into T square था ये वाला तो चीज़ जीरो हो गया, तो ये इसकी वैल्यू जो है वो जीरो हो गई, खत्म हो गया। अब वाई की बात करें तो इस समय इसकी जो है इनिशियली वेलोसिटी जीरो है, तो ये खाली ये वाला कंपोनेंट बचता है minus half G T square Y वाले कंपोनेंट में, जो कि एक्सीलरेशन किसके द्वारा लग रहा है, ग्रेविटी लगा रही है, जिसका आ, जो वैल्यू है वो दे रखा है ten metre per second square. तो अगर आपको पोजीशन निकालनी है किसी टाइम टी पे, तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी U X into T minus half G T square. ठीक है, केस टू अपना सेम केस हमने जो है मोशन वन डायमेंशन में बनाए थे, सेम केस यहाँ पे बनेंगे, सारी चीज़ें सेम है। अब बात करते हैं projected upward at angle theta. हमने वहाँ पे क्या किया था कि उसे सीधा जो है वो अपवर्ड किया था, प्रोजेक्ट किया था। अब हम किसी थीटा पे प्रोजेक्ट करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे प्रोजेक्टाइल मोशन देख रहे हैं, तो हमें थीटा जो है वो लाना जरूरी है। अगर हम थीटा नहीं लाएँगे तो वो जो है वन डायमेंशन का केस हो जाएगा। सेम चीज़ टाइम ऑफ फ्लाइट यहाँ पे भी वही अपनी हो जाएगी, बस वहाँ पे हमने देखा था U upon G plus under root U square upon G square plus two H upon G, ये अपना वन डायमेंशन का था। बस अगर हम वहीं पे यू की जगह यू वाई रिप्लेस कर देते तो वो बन जाएगा अपना टू डायमेंशन का फॉर्मूला। सेम रेंज में हमने क्या देखा था, बस वही टी की वैल्यू सर अब तो हम जान गए, टी की वैल्यू हमें जो है इसमें पुट करनी है, हमें रेंज की वैल्यू निकल के आ जाएगी। रेंज की वैल्यू क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी U cos theta into U Y upon G plus under root U Y square upon G square plus two H upon G. हाँ सर आ गया समझ में। अब केस थ्री इसमें क्या है कि हम जो है प्रोजेक्शन कर रहे हैं डाउनवर्ड किसी एंगल थीटा पे हॉरिजॉन्टल से, ठीक है, डाउनवर्ड नीचे का एंगल लेकर, जैसा आपको इस फिगर में दिखाया गया है। सेम वैल्यू वहाँ पे हमने देखा था कि जब उसे नीचे हम किसी अपनी हाइट एच से उसे अगर हम नीचे की तरफ प्रोजेक्ट करते थे तो जो टाइम ऑफ फ्लाइट था उसे हम क्या कर रहे थे कि टू you Minus two u by g में से हमने you by जी को जब घटाते थे तो हमारा जो आंसर आता वो माइनस you by जी और उसके बाद जो टोटल टाइम वाला जो बचा था वो वाला आ जाता था। बस सेम चीज़ वही है, आपको रिप्लेस करना है यू को यू वाई से, तो माइनस का u y upon g plus का under root u y square upon g square plus two h upon g. Range वही हो जाएगी, range is equal to u x into t, तो टी की वैल्यू यही आप पुट कर देंगे तो ये समय इसकी ये जो रेंज आर जो है वो आ जाएगी। ठीक है सर, ये चीज़ें समझ में हमें आ गई। अब बात करें अगर प्रोजेक्शन ऑन इंक्लाइंड प्लेन, ये मस्त कंसेप्ट है। इसमें क्या है कि इसमें हमें सबसे पहले कहाँ स्टेप करना है कि हमें जो है एक नई एक्सिस बनानी होगी। सर ये नहीं समझ में आ रहा है, एक सेकेंड रुको, थोड़ा इसे इरेज करते हैं, इसके बाद समझाते हैं। हमने क्या किया कि हमने यहाँ पे अपनी एक इंक्लाइंड प्लेन बना ली, ठीक है, एक इंक्लाइंड प्लेन जो है हम यहाँ पे बना लेते हैं। ये हुआ अपना एक inclined plane at an angle theta. अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे ये वाली जो एक्सिस है जो इंक्लाइंड पे है, इसे हम मान लेंगे अपनी एक्स एक्सिस, और इसी के परपेंडिकुलर, इसी के परपेंडिकुलर हम जो है दूसरी एक्सिस बनाएंगे जिसे हम बनाएंगे वाई एक्सिस। अब हम यहाँ से कोई चीज़ जो भी प्रोजेक्ट की गई है उसका एंगल ये अल्फा हो जाएगा। तो बस इसके बाद क्या होगा कि अगर आप जो है इस चीज़ को कुछ इस तरह देखो, ठीक है, समझ पा रहे होंगे आप। अगर हम इस चीज़ को हॉरिजॉन्टल कर दें, अब क्या हुआ कि अब जो ये अपनी हॉरिजॉन्टल एक्स एक्सिस हो गई, ये वाई एक्सिस हो गई। अब हम यहाँ से चीज़ को प्रोजेक्ट कर रहे हैं अल्फा पे, बस ये तो वही सेम कहानी बन गई सर जैसे अपना पहला था, बस वही है। अब इसमें क्या हुआ है कि इसमें हमारे पास एक एडिशनल जो है वो जी साइन थीटा आ गया एक्स की डायरेक्शन में, और वाई डायरेक्शन में हमारे पास जो जी था वो कन्वर्ट हो गया है जी कॉस थीटा में। तो ये जी कॉस थीटा में कन्वर्ट हो गया और जी साइन थीटा हमारा एक्स डायरेक्शन में एक्सीलरेशन आ गया। सेम चीज़ वही चीज़ है, टाइम ऑफ फ्लाइट हमने देखा था t is equal to two u by g total time of flight. अब इसमें क्या करेंगे, यू वाई की वैल्यू हम पुट करेंगे, वही चीज़, और जी की वैल्यू हम जो है यहाँ पे पुट कर देंगे जी कॉस थीटा। सेम चीज़, सेम कंसेप्ट लग रहा है सर, कुछ भी अलग नहीं। अगर हम बात करें एच मैक्सिमम की तो एच मैक्सिमम वही होता, हमने देखा था u square upon two g, बस जी की वैल्यू हम पुट कर देंगे, यू वाई की वैल्यू जो है वो हम यहाँ पे पुट कर देंगे। सेम कंसेप्ट जो है वो निकल के आ जाए, क्योंकि यहाँ पे ये जी जो है वो जी इफेक्टिव है कि इफेक्टिवली जी जो है उसके ऊपर कितना लग रहा है। बस इसके बाद अगर हम रेंज की बात करें तो रेंज की फॉर्मूला जो है वो आपको यहाँ पे याद करना पड़ेगा, या आप जो है इसे समझ सकते हैं। डेरिवेशन जो है बहुत छोटा सा है, इसका आप कर सकते हो। इसकी वैल्यू आ जाती है रेंज की किसी इंक्लाइंड प्लेन पे, यह हो जाता है two u square sine alpha upon g cos theta into cos alpha plus theta. यहाँ पे ये जो एंगल बना है थीटा और ये अल्फा, इसको अगर आप प्लस करते हो, इसके बाद कॉस में जो है आप उसका कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा करके आप जो है आसानी से इनके कैलकुलेशन को जो है वो कर सकते हो। तो इस तरह से हमने जो है मोशन इन वन डायमेंशन और मोशन इन टू डायमेंशन को एक ONE SHOT में जो है इनके जो क्रिप्स फंडामेंटल फॉर्मूलेज हैं वो सारी चीज़ें जो है वो रिवाइज कर ली हैं। I hope आपको जो है वो मज़ा आया होगा, बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिली होंगी, ठीक है। तो अगर आपको इसी तरह से वीडियो जो है वो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, वीडियो को जो है वो आप लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।